प्रमुदिति तीरति राज निवासी बैखान से बटु ग्रही उदासी कहाई परसे परे मिली दसे पाचा बर्चने हूँ सीलू सुची साचा तीर्थ राज प्रियाग में रहने वाले वनप्रस ब्रह्माचारी ग्रहस और उदासीन सब बहुत ही आनंदित हैं और दस-पाच मिलकर आपस में कहते हैं कि भरत जी का प्रेम और सील पवित्र और सच्चा है सुनते रामे गुनिगरा में सुहाए भरत द्वाज मुनि वरिपहियाए दंडे प्रनामों करते मुनि देखे मूरति मन्ते भागे निजिलेखे सी रामचन जी के सुन्दर गुर समुहों को सुनते हुए वैं मुनि स्रेष्ट भरत द्वाज के पास आए मुनि ने भरत जी को दंडवत पड़ाम करते देखा और उन्हें अपना मूरति मान सौ भागे समझा धाए उठाए लाए उरिलीने दीनी असी में कृतारती कीने आसनु दीनी नाई सिरु बैठे चाहति सकुच ग्रेजनु भजी पैठे उन्होंने दोड का बरत जी को उठा लिया हिर्दय से लगा लिया और आसिरवार्दे कर कृतार्थ किया मुनी ने उन्हें आसन दिया वैसीर नवाकर इस्तरा बैठे मानो भाग कर संकोच के घर में गुश जाना चाहते हैं मुनी पूछ भी कचु या बड़ी सोचु बोले रिसील किसीली सकोचु सुनाओ भरती हम सब सुधी पाई बिदी करिता पिपरे कि चुन बसा आई उनकी मन में अब बड़ा सोचे कि मुनी कुछ पूछेंगे तो मैं क्या उत्तर दूँगा भरती किसील और संकोच को देखकर इसी वोले भरत सुनो हम सब ख़बर पाचुके हैं मिधाता के कर्ता पर कुछ बस नहीं चलता तुम घलाने जेजाने करो समझो मात कर्तूः तात कईकै दो सुनाइ गई गिरामती धूद माता की कर्तूध को समझकर तुम हिरता में गलाने मत करो हैं तात कईकै कोई दोस नहीं है उसकी बुद्धी तो सरस्थ्य बिगाल गई थी यहाओ कहते भल्य कहाई न कोई लोक बेदू पुद समन्त दोई तात तुमारे भी मल्य जशुगाई पाहाई लोक बेदू बड़ाई या कहते भी कोई भला न कहेगा क्योंकि लोक और बेद दोनों ही बिद्ध्वानों कोई मानने किन्त हे तात तुमारे निर्मल यसगाँ करतो लोक और बेद दोनों बड़ाई पावेंगे लोक बेद समन्त सब कही जही पुत दे राजुसुगाई राओ सत्त ब्रत तुमाही बोलाई देते राजुसुगाई या लोक और बेद दोनों का मानने है और सब यही कहते हैं कि पि लाकर राज देते तो सुख मिलता धर्म रहता और बढ़ाई होती राम गवन नुबन अनरत मूला जो सुनी सकले बेस वही सूला सो भावी बसी रानी आयानी करी कुचाली अंतहु पचितानी सारे अनर्थ की जड़ तो स्री राम चंजी का बन गमन है जिसे सुनकर समझ संसार क को पिड़ा हुई वह श्री राम को बन गमन भी भावी वस हुआ बेसमज रानी तो भावी वस कुचाल करके अंत में पस्ताई तहो तुमारी अलप अपरादू कहे सो अधम आयानी अशादू करिते हुँ राज तो तुमही न दोशू राम अही होती सुनती संतोसू उसमें भी तुमारा कोई तनिक सा भी अपराद कहे तो आधम अज्यानी और असादू है यद तुम राज करते हो तो भी तुमही दोस सुनकर स्री रामचन जी को भी संतोसी होता अब अतिकीनियों भरत भल तुम्हें उच्ति मत एह हूँ सकले सुमंगले मूले जगे रगवर चर निसने हूँ ए भरत अब तो तुमने बहुत ही अच्छा किया यही मत तुमारे लिए उचित था स्री रामचन जी के चरणों में प पूरी भाग को तुमही समाना या तुमारे आचे रजुनत आता दसरत सुवने राम में प्रेवराता सो वा स्री रामचन जी के चरणों का प्रेम तो तुमारा धन जीवन और प्राण है तुमारे समान बढ़ भागी कौन है तात तुमारे लिए या आश्चर की बात नहीं ह क्योंकि तुम दसरत के पुत्र और स्री रामचन जी के प्यारे भाई हो तुमारे समाना प्रेम पात्र दूसरा कोई नहीं है लचमर जी, राम जी और सीता जी तीनों की सारी रात उस दिन अत्यन प्रेम के साथ तुम्हारी सराहना करते ही भी थी जाना मरम नहात प्रियागा मगन होई तुम्हेरे अनुरागा तुम पर असे सनी उरग भर के सुख जी वने जग जैसे जड़ नर के प्रियाग राज में जब इसनान कर रहे थे उस समय मैंने उनका यार मरम जाना वैं तुम्हारे प्रेम में मगन हो रहे थे तुम पर भी स्री रामचंजी का ऐसा ही इसने है जैसा मूर्ख मनुस को संसार में सुख में जीवन पर होता है यान अधिक रगवीर बढ़ाई प्रनत कुटूंब पाले रगुराई तुम तो भरत मोर मत एहू धरे देह जनुरा में सने हूँ या स्री रगवनाच जी की बहुत बढ़ाई नहीं है क्योंकि स्री रगवनाच जी तो सरणागत की कुटूंब भर को पालने वाले हैं ये बरत मेरा या मत है कि तुम तो मानो सरीरधारी स्री रामची के प्रेम ही हो तुम कह भरती कलंक या हम सब कह उपदेश, राम बगती रसिद्धी हिति भास या समह गनेश, हे भरत तुमारे लिए या कलंक है पर हम सब के लिए तो उपदेश है, सिद्धी के लिए या समय घडेश सुव होँआ है नो बीदुबी मली ताती चसुतोरा रगुबरी किंकरे कुमुद चकोरा उदी ती सदा अथाई कब हूग ना गटाई न जग न बदीनी दीनी दूना हे तात तुम्हारा यस निर्मल नभी इन चंद्रमा है और स्री रामचन जी के दास कुमुद और चकोर है वह चंद्रमा तो प्रत दिन अस्थ होता और घटता है जिससे कुमुद और चकोर को दुख होता है परंत यह तुम्हारा यस रूपी चंद्रमा सदा उदै रहेगा कभी अस्थ होगा ही नहीं जगत रूपी आकास में यह घटेगा नहीं वरंदीन दीन दूना होगा कोकति लोग के प्रीति अति करी ही प्रभु प्रताप पे रविछब ही नहरी ही निसी दिनी सुकति सदा सब काहू ग्रस ही न कह कही करता बुरा हूँ तो लोक रूपी चकवा इस रूपी चंद्रमा पर अत्यान प्रेम करेगा और प्रभुस्री राम चंजी का प्रताप रूपी सूर इसकी छव को हरण नहीं करेगा यह चंद्रमा राद दिन सदा सब किसी को सुख देने वाला होगा कह कही की कर्म रूपी रा इसे ग्रास नहीं करेगा पूर निराम सुपे में पीऊशा गुर्यों मानी दोशे नहीं दूशा राम वगति अब अमी अगाहू कीने उसु लव सुधा ब सुधा हूँ या चंद्रमा स्री राम चंजी की सुन्दर प्रेम रूपी अम्रित से पूर है या गुर के अपमान रूपी दोस्ट से दूसित नहीं है तुमने इस यस रूपी चंद्रमा को स्रिष्टी करके प्रतिपी पर भी अम्रित का सुलब कर दिया आप स्री राम जी के भागते इस अम्रित से त्रिप्थी हो ले भूप भगीरत सुर सरियानी सुमिरत सकल सुमंगल कानी दसरत गुन गन भरनी न जाही अधिक कहा जही समझ जग नाही राजा भगीरत गंगा जी को लाएं जीन गंगा जी को इसमाड़ी संपूर सुंदर मंगलों की खान है दसरत जी के गुड़ों समू होकवा तो वाड़न ही नहीं किया जा सकता अधिक क्या जिनकी बराबरी का जगत में कोई नहीं है जा सुसनी ही सकोच बस राम में प्रगट भय आए जीहर ही नहीं नहीं कभव निरिखे नहीं अगाए जिनकी प्रेम और संकोच के बस में होकर स्वयम भगवान स्री राम आकर प्रकट भजिने स्री महादेव जी अपने हिर्दे की नेत्रों में कभी अगा कर नहीं देख पाए अथार जिनका सुरूफ हिर्दे में देखते देखते सियू जी कभी त्रिप्त नहीं कि हिरते विद तुम की नियन उपा जह बस राम प्रेम मर्ग रूपा ताति गलानी कर रोजे जाए डरहू दरिद्रही पारु सुपाए परन्तु उनसे भी बढ़कर तुमने कीरती रूपी अनपम चंद्रमा का उत्पन किया जिसमें स्री राम प्रेम थी पिरन के चिन्न के रूप में वस्ता है ए तात तुम ब्यर थीर दे में गलानी कर रहे हो पारस पाकर भी तुम दरिद्रता से डर रहे हो सुनो हू भरती हमें जूटे न कहे ही उदासीनी तापसे बनी रहे ही सबसादनी करे सुफले सुहावा लकने रामे सीह दरे सनुपावा हे भरत सुनो हम जूट नहीं कहेंगे हम उदासीन है किसी का पच्छ नहीं करते तपस्वी हैं किसी का मूँ देखी नहीं कहते और बन में रहते हैं किसी से कुछ प्रियोजन नहीं रखते सबसादनों का उत्तम फल हमें लच्मर जी राम जी और सीता जी को दर्शन से प्राप्त हुआ तेही फल करे फल उदर असी तुमारा सहित प्रियाग सुभागी हमारा भरत दन्ने तुम जसु जगु जईयू कही असे प्रेमी मगर निमुनी भैयू सीता लच्मर सहित्री राम दर्शन रूप उस महान फल का प्रम फल तुमारा ही दर्शन है प्रेयाए अगराज समेत हमारा बड़ा भाग्या है हे भरत तुम धन्ने हो तुमने अपने यस्क से जगत को जीत लिया है ऐसा कह कर मुनी प्रेम में मगनों हो गयू सुनी मुनी बचनी सभासद हरिसे सादु सराही सुमन सुरिभरिसे धन्ने धन्ने दोनी गगनी प्रेयागा सुनी सुनी भरत तुमा गनी अनुरागा भरत द्वाज मुन के बचन सुनकर सभासद हर्सित हो गये सादु सादु कह कर सराना करते हुए देवताओने फूल वर्स आकास में और प्रियाग राज में धनी की धनी सुन सुनकर भरतजी प्रेम में मघ्ण हो रहा है पुलक गाती ही रामों से सजली सरूरो नयन करिप्र नाम मूनि मंडली ही बोले गदि गदि बैन भरत जी का सरीर फूल की तेरदे में स्री सीता राम जी हैं और कमल के समान नेत्र जल भरे हुए हैं मैं मुनियों को मंडली को प्रणाम करके गद्ध बचन दो दो